नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में हम बताएंगे कि इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की जो बीसी एजेंट आप बनना चाहते हैं तो वो किस प्रकार बन सकते हैं। मित्रों, हमारा इंटरव्यू हो चुका है, जो हेड ऑफिस होता है वहाँ के मैनेजर ने मेरा इंटरव्यू लिया है और कितना रुपए लगेगा और क्या-क्या प्रोसेस रहेगा, क्या-क्या सर्विस मेरे को बताई गई, तो पूरा हम आज जानकारी आपको देंगे। ये जानकारी आपके लिए महत्वपूर्ण हो सकती है। अगर आपने फार्म को सबमिट कर दिया है या करने वाले हो तो पूरा आपको जानकारी मिल जाएगी। चलिए हम सबसे पहले जो गूगल ओपन कर लेते हैं और इंडिया पोस्ट पेमेंट की वेबसाइट पर ले चलते हैं और जो हमसे चार्ज बताया गया है उसके बारे में और प्रोसेस क्या रहेगा, क्या-क्या सर्विस बताई गई हैं वो हम बताएंगे। चलिए यहाँ से पहले तो हम इंडिया पोस्ट पेमेंट की वेबसाइट पर चलते हैं। मित्रों, एक बात बता दें, जब मान लीजिए मेरा फार्म मैंने सबमिट किया था जो 27 अक्टूबर को और मेरा 4 दिसंबर को इंटरव्यू हुआ था, तो मैं वहाँ गया था इंटरव्यू देने के लिए, कॉल किया था सर ने, तो मेरे को जानकारी दिया, हम वही आपके लिए साझा कर रहे हैं। तो वहाँ पर मेरे को बताया कि आपको यानी जो होता है अभी सर्विस कुछ नहीं मिलेगा। मान लीजिए ये बताया गया है कि आपको लोन करने हैं और जो इंश्योरेंस वगैरह है, बाइक इंश्योरेंस वगैरह ये करना है और उसके बाद 2 महीने के बाद सभी सर्विस मिलेंगी और जो कि बताया गया था। और जो यूट्यूबर होते हैं हवा हवाई बोल रहे थे, आधार सेवा केंद्र मिल रहा है, ये मिल रहा है, वो मिल रहा है। मित्रों, अभी तो मेरे ख्याल से जब कि मुझे बताया गया है तो कुछ नहीं मिल रहा है अभी ना। तो मैंने बोला अकाउंट ओपनिंग का, तो सर जैसे मान लीजिए अकाउंट ओपनिंग और कैश विड्रॉ का ये और मान लीजिए हम मिलनी चाहिए सर्विस तभी हम आईडी लेंगे, तो वहाँ से बोला गया है कि अभी सर्विस आपको ये कुछ नहीं मिलेंगी। और जो हाँ भविष्य में यानी बोला गया है कि 2 महीने के बाद मिल सकती हैं, आधार का काम भी मिल सकता है, जो मोबाइल नंबर अपडेट का वगैरह। और बाकी अभी तो मान लीजिए आपको इंश्योरेंस और लोन ही करना है, होम लोन। काफ़ी बात हुआ था। और मान लीजिए चार्ज कितना पड़ेगा तो वो भी सर ने बताया मेरे को। मान लीजिए 30 बंदे गए थे, तो हालांकि एक ही दो बंदे ने हाँ इस पे राज़ी हुए हैं, हाँ किया है, बाकी तो सबने मना कर दिया, होल्ड कर दिया 2 महीने के बाद। कहीं जब सर्विस आ जाए तो सर्विस तो सर हमें बुला लीजिए। मैंने भी बोल दिया कि हाँ सर, मान लीजिए अब कोई सर्विस अकाउंट ओपनिंग और कैश विड्रॉल और ये कुछ नहीं मिलेगा तो फ़ायदा ही क्या है जो बीसी पॉइंट लेने का, तो इसलिए मैंने होल्ड करवा दिया है। अब चार्ज की बात करें, कितना चार्ज बताया है, तो चार्ज मित्रों आपको लगभग पंद्रह हज़ार लग सकता है। अब आप सोच रहे हो कैसे लग सकता है, लोग फ्री में बता रहे थे कुछ यूट्यूबर, तो मित्रों हाँ आपको पंद्रह हज़ार लगभग लग ही सकता है। मान लीजिए आपको पाँच हज़ार इसके लिए सिक्योरिटी देना पड़ेगा, ठीक है। अब पाँच हज़ार सिक्योरिटी हो गया है, अब सत्रह सौ रुपये मेरे को बताए थे जीएसटी चार्ज लगेगा। सिक्योरिटी तो मान लीजिए आपका जमा ही रहेगा और पंद्रह सौ रुपये वो आपको नहीं मिल सकते हैं, चाहे बीसी बाकी बाद में होता है सिक्योरिटी, यानी बाकी बाद में अगर आप बीसी एजेंट नहीं रहना चाहते हो तो आपको मिल जाएंगे पाँच हज़ार और ये जीएसटी वाले नहीं मिलेंगे। अब ये बात हो गई है। अब मित्रों जब इसका जो होता है पोर्टल माई जो आईटीएम माइक्रो एटीएम होता है पोर्टल इनका, तो वो जैसे सब हर एंड्रॉयड फ़ोन में नहीं चलेगा। तो बोला सर ने कहीं कुछ आपको एंड्रॉयड फ़ोन लेने हैं, जैसे मान लीजिए, तो मेरे ख्याल से जो वहीं पर जो बीसी पॉइंट मिलेगा आपको हेड ब्रांच में ही आपको फ़ोन परचेस करना पड़ेगा। तो मेरे ख्याल से ज़्यादातर तो जो होता है सैमसंग का उसी में ही चलता है। तो मान लीजिए हम ये हो गया है आपका छः हज़ार सात सौ, और आप सोच सकते हो कि कितने का आप फ़ोन जैसे सिस्टम चलाने के लिए कितना अच्छा फ़ोन रहेगा, तो दस हज़ार से मेरे ख्याल से दस हज़ार से नौ हज़ार या आठ हज़ार तक का आपको मिल ही मिलेगा ही। अब बाकी चार्ज ये होता है, मान लीजिए पोस्टर बैनर, थोड़े बहुत पोस्टर आपको मिल जाएंगे छोटे मोटे, तो वो तो आपको फ्री में पड़ जाएंगे, और जो बाकी होता है पोस्टर वो आपको रुपए देकर लेना होगा। तो मित्रों ये हो गया बैलेंस के बारे में। अब आगे का प्रोसेस, तो मित्रों कमेंट करके आप बता सकते हो कि ये ठीक है या गलत किया है। तो मैंने तो होल्ड करवा दिया दो महीने के लिए कि जब सर्विस आ जाए तब सर कॉल कर लेना। मान लीजिए जिनके पास जो सीएससी सेंटर है वो तो कर लेंगे, और जिनके पास नॉर्मल मान लीजिए ग्रामीण क्षेत्र में इंश्योरेंस और लाइफ इंश्योरेंस कौन कराएगा, और बताया कि दो महीने के बाद ही आईडी बन पाएगी। तो मान लीजिए वो तो आपके ऊपर वो हो गया है, फोकस करेंगे कि आपको इतना करना है, ये इतना करना है। अब मान लीजिए सर्टिफिकेट नहीं मिलेगा आपको तो दिखाओगे क्या क्या जो बंदा आएगा तो उसको कुछ तो दिखाना चाहिए। मान लीजिए आपको कि आप हो बीसी या नहीं, तो दो महीने के बाद जब आपको जो सर्टिफिकेट वगैरह पोर्टल पड़ेगा तो वही सर्विस मिलेगी ना। तो इनका मतलब ये है, मैंने आपको पूरा जानकारी बता दिया। कई बहुत बात हुआ था मेरे से, और तीन बंदे हम गए थे इंटरव्यू देने के लिए। अलग-अलग आपके जगह अलग हो सकता है, मैं उत्तर प्रदेश की बात कर रहा हूँ, तो आप भी अपने क्षेत्र के बताइए क्या मान लीजिए आपका इंटरव्यू हुआ है या फार्म अभी जैसे क्या बोला गया है। तो मित्रों मैंने तो आपको पूरा कंप्लीट बता दिया है। जो हवा हवाई बोल रहे थे यूट्यूबर की आधार मिल रहा है, ऐसा कुछ नहीं अभी मिल रहा है। हाँ भविष्य में मिलेगा तो हम बता देंगे, क्योंकि मैंने इंटरव्यू दिया है तो हमें पूरा जानकारी सर के द्वारा बताया गया है। अब मान लीजिए जो कैश विड्रॉल होती है, इंश्योरेंस वगैरह सभी में मिल जाता है, तो इसीलिए गए थे सभी बंदे, इसीलिए जाते हैं कि उनको आधार का काम मिले और जो अकाउंट ओपनिंग का काम मिले। अगर यही सर्विस नहीं मिलेगा तो बताओ बीसी पॉइंट लेने का क्या फ़ायदा हुआ। तो आप सोच सकते हो मित्रों, मैं क्या बताऊँ। तो आपका लगभग जहाँ तक है तो अठारह बीस हज़ार तो पैसा लगेगा ही अगर बीसी पॉइंट में, और नहीं तो मान के चलो पंद्रह हज़ार आपका खर्च हो ही जाएगा। तो आज के वीडियो में इतना। मित्रों लाइक अवश्य करें वीडियो और कमेंट करें अवश्य, क्योंकि कमेंट करके बताएँ कैसा क्या आपने फार्म सबमिट किया था या नहीं किया था, करोगे या नहीं करोगे, तो उसके बारे में बताएं और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें।